हरे कृष्ण मैं हूँ डॉक्टर अर्विंद्र पाठी आप देख रहे हैं लक्क गुरू कारिक्रम लक्क गुरू कारिक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कि जो ब्रहश्पति दीन होता है उसका अपने आप में क्या खास महत्त होता है तो जो गुरुवार का दीन है गुरू यानिय की विश्णु भगवान का दिन माना जाता है इस दिन पूरे सरधा भाव से ब्रत करने वाले व्यक्ति की मनो कामनाई पूर होती है और उनका गुरु दोस भी समाप्त होता है ज़ित कुंडली में गुरु की दोस है या गुरु नीच का है या गुरु उनकी कुंडली में अच्छा नहीं है तो ये ब्रत रहने से गुरु जनित समस्याओं का समधान होता है जो तिस मनिश्यों के अनुसार जो गुरुवार का ब्रत करने वाले जातक होते हैं उनके जीवन में अनेक परकार के लाब महसूस होता हुआ उनको दिखता है जहां एक और उनके आर्थे किस्टे में सुधार होता है वहीं उनके सेहत भी अच्छी रहने होने लगती है ऐसे लोगों को समाज में सम्मान बिलता है और जो इनके सगे संबंधियें रिष्टदार हैं उनसे संबंध अच्छे हो जाते हैं ब्रहश्पति दिन का ब्रत करने से व्यक्ति के सारे सुखों की प्राप्ति होती है जदि आप गुरुवार का ब्रत सुरू कर रहे हैं तो आप कुछ खास बाते हैं जिनका ध्यान रखना बहुत जरूरी है क्या ध्यान रखें आई यह हम आपको बताते हैं आपको ध्यान रखना है कि इस दिन आप बाल न कटावें और न दाढ़ी बनवावें तो जो लोग भ्रेश पतिवार के दिन ब्रत रहते हैं तो उस दिन उनको क्या करना चाहिए कि दाढ़ी और बाल एकदम न कटवावें दूसरा बिंदु है कपड़े और बाल एकदम न धोएं इससे व्यक्त की उम्रचाय होती है दले दरत आती है और तमाम तरह की परिशानिया आती है साथ ही साथ घर को न धोएं या पोचे अन्ना घर के कबार बाहर निकालना चाहिए क्योंकि इस दिन भरजित माना जाता है इसा करने से आपको नुक्सान हो सकता है बिन्दू नमबर तीन नमक का परियोग न करें बिन्दू नमबर चार भगवान विश्लू को जो फल चढ़ा में वह फल दान करने स्वयम न खाएं वह किसी को दान करनें बिन्दू नमबर पाँच लक्ष्मी और नारैड दोनों की साथ में पूजा करें जो आपके लिए लाप्रद होगा और इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी अब इसकी ब्रत विधी क्या है आई आपको बताते हैं गुरुवार के दिन प्राता काल अश्नान करके देव गुरु ब्रहस्पति की पूजन करें पूजन में पीली बस्तुए, पीला पुष्प, चने की दाल, मुनक्का, पीली मिठाई, पीले चावल और हल्दी इत्यादी चढ़ाना चाहिए इस दिन क्या करना चाहिए कि केले के पेंड की भी पूजा की जाती है और केले के पूजा करने के बाद आप कथा पढ़ते हैं, पूजन करते हैं और पूजन के समय सच्चे मन से मनो कामना की पूर्ती की प्रार्थना करें और जल में हल्दी डाल कर केले के पेड़ पर चढ़ावें और केले के जड़ में चने के डाल मुनक्का अरपित करें तत पस्चाथ दीपक जला कर पेड़ की आरती करें और गुरुवार के ब्रत में दिन में एक समय ही भोजन ग्रहन करना चाहिए भोजन के तत्पस्चात भगवान ब्रहstपति की क्था शुननी चाहिए तो मैने बताये कि ब्रहसपति आपके कुलनी में कैसे तो इसका क्या प्रभा होगा, इसके लिए आप क्या उपाय करें हैं इसके बारे में मैंने बताया अब आई अब हम बात करते हैं आज के पंचांग की कि आज है 25 अप्रेल 2019 दिन है गुरुवार खष्टी तिथी है पुर्वा साढ़ना चत्र है कृष्ण पक्ष है चंद्रमा रहेगा धनुराशी में सुभ समय 11 बच के यात्रा करने से परहेज करें जदि आपको लगता यात्रा बहुत जरूरी आप अरिहार है तो आप क्या करें कि केसर का तिलक लगामें और जो आपके घर में बढ़े हैं उनका चरणास पर्स करें आशिरवाद ले और दही गुड़ खाके आप यात्रा पर निकले आपका यात सब्सक्राइब करने का योग बनना समय का सुद्यूप्योग करना आपके लिए पूजी निवेश करना लाब दाय करेंगा जड़ी आप रियल स्टेट में माइंस में कंस्ट्रक्शन में सेयर में पूजी निवेश करते तिस्याज आपको लाब मिलेगा भूमी भवन खरिच सकते हैं और जो मेश राशी के जाता कि उनके राशी से नौमेच चंद्रमा है दनुराशी का जब दनुराशी का चंद्रमा हो तो व्यक्ति बहुत दुरदर्शी होता है और अपने विजन आइडिया को इंप्लिमेंट करने वालाता है इमेजिनेशन को रियल्टी में बदल लेता है और जो चाहता है करता ते समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है तो आप फोकस होईए और अपने कर्मिच्छत्र में लग जाएए आपकी बड़ी सा फलता मिलते हुए दिख रहे है उपाय क्या करना है लाल चंदन का तिलक लगाना आपके लिए स्रेश कर रहेगा सुबंग है नौ सुब्रंग है के सरिया लक मितर है नौ हरे क्रिश्ण अब हम बात करते हैं ब्रिश राशी के तो जो ब्रिश राशी वेले जातक हैं इनको आज अपने माता का सुख मिलेगा और माता के द्वारा बैपार करने का उसर मिलेगा जगह जमीन जहदात खरिच सकते हैं आर्थिक पक्ष मजबूत होगा नए तरीके के वहन खरिच सकते परिवारिक की स्थिति आपकी मजबूत होगी और परिवारिक जूस्वमस्या हैं उसका समाधान होते हुए दिख रहे हैं और आपके संततियां बहुत अच्छा करेंगी जिससे मन आपका परसन रहेगा दुरुतकत की गाड़ी चलाने से परहेज करें चोट चपेट लग सकता है और सौधानी पुर्वक रहना आपके लिए बहतर होगा पदुन्नत होने की संभावना बन रही है पेता का सहयोग प्राप्त होते हुए दिख रहा है और आपके संघर्स का समय समाप्त हो गया उत्रो गेटिविटी न डेबलप हो इस पर आपको सेल्फ रिव्यू करने की जरूरत है पॉजिटिव दृष्टी कोण से देखना बहतर होगा साउधानी क्या वरत्ति है दूसरों की सलाह लेकर के कारे च्छत्र में लग जाए आपके लिए अच्छा रहेगा वो पाय क्या करना है आज भगवान सिव की अराधना करें उनको अर्ग दें और बेल पत्र अर्पेत करें ओम नमा श्रीवाय मंद्र का जब करें आपके लिए अच्छा रहेगा सुबहंक है दो सुबरंग है सफेद लक मीटर है साथ हरे कृष्ण अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की तो जो मिथुन राशी वाले जातक है उनके लिए समय बहुत अच्छा आप बहुदिक छेतर में कारे करेंगे अपने बहुदिक छमता के द्वारा लेखन के द्वारा और अपने इसकिल के द्वारा धन अर्जित करेंगे कीमती सलाह करेंगे उससे धन आएगा फाइनेंस और शेयर में अगर पूजी निवेश करते हैं तो आपके लिए बहतरीन होगा रुका वदन प्राप्त होते हुए दिख रहा है जो भी कारे प्रयास करेंगे तो समस्ता प्रयासरत कारियों में सफलता मिलने का प्रभल्योग बन रहा है परिवार में नयमे हमाना सकता है पत्नी का सुख मिलेगा पत्नी का सानिद मिलेगा दाम पत्य जीवन अच्छा होगा और चारों तरफ से लाभ को देखते हुए चारों तरफ से लाभ मिला जिसको देखते हैं आपका मन परसंद रहेगा आज आपको इध्यान रखना है कि ज होंगे दिगनता बढ़ी रहेगे पतनी से बेवजह विवाद होगा परिवारी की स्थिती प्रत्कूलता में जा सकते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि बेवजह बाद बाद ना करें बाद विवाद से बाचने की जुरूरत है मध्या मारग आपके लिए अपनाना अच्छा रहेगा रोग और सत्रू को एकदम हलके में न लें तो कोई भी कारे करें उस पर थोड़ा कम भीड़ता से करें और आपके मन में जो अशुरुक्षा की भावना डेवलप हो रही है उससे बचने की जुरूरत है और आज यदि आप संगीत का सहरा ले तो बढ़ियां रहेग सुबंके दो सुबरंगे हरा लग मीटे साथ हरे कृष्णा अब हम बात करते हैं करकराशी की जातक है आज आपको ध्यान रखना है कि आपकी मना हिस्ति वेवजह परिशान हो सकती है आप अकारण तनाव ले सकते हैं तो तनाव की इस्तिति से बचना है वेवजह बाद केकं निम्हाचा और जतना विबादों से दूर रहेंगे उतने अंचा इनर्जी एक है डाद मैं लगाई रचनात्मकर कारों में लगाई यह वेहतर होगा कि रचनात्मकर कारों में अपनी इनर्जी लगाए था डेसा की यत्रा के साथ ना करें ना कटू बोले ना कटू सुने माली हालत आपकी अच्छी होगी परिवार में शुबकार होने का प्रबल योग बना मन आपका प्रसंद रहेगा रोग और सत्रू परास्थ होंगे दाम पत्त जीवन में शुदार होगा और आपके जीवन संगिनी का सुख मिले परिवार में नय म Between के अग मन की प्रबल संभावना बन रही है आज आपको सोधानी के अब रत्नी अब बहुत जली उतावले में, उतावलेपन में जिद्दमें आज़ाता हैं ध्यान रकना है कि उतावलेपन में एग्रेशन में कोई कारें नहीं करना है तो कारें आपका बिगड़ सकता है उपाय क्या करना है ओम नम्ह शीवाय मंत्र का जब करना आपके लिए चाह रहेगा सुबंक है दो सुब्रंग है सफेद लक्मीटर है आर्ट हरे कृष्ण अब हम बात करते हैं शिंग राशी की तो जो शिंग राशी वेले जातक है आज आपकी जो भी योजनाय हैं समस्याय हैं तेक तो समस्याओं का समाधान होगा योजनाय सफल होंगी मूर्त रूप होते वे दिख रहा है तो जो आपकी इमेजिनेशन है रियल्टी में हो सकता है परिवार किस्ति अच्छी होगी, और आज आप हवाई महल बनाना बंद करिए, करम चछेतर में लगिए, परिस्रम करिए, प्राकरम करिए, आपको लाव मिलेगा, भाईउ का सहयोग मिलेगा, परिवार में अच्छा ओगा, सरकारी, नोकरी मिल सकती है। और परिवार में सुभकार होने का प्रबल योग बन रहा है और पत्नी की भोमे का शहयोगात्मक होगी जिससे मन आपका प्रफुलित रहेगा और थोड़ा सा बै होने के नात्याप का मन तनाव में हो सकता है तो जरुरत है आय और बै पर सामजस अस्थापित करना बेहतर होग और चोटी चोटी बात को लेके ना तनाव लें ना तनाव दें इस पर आज आपको विशेश ध्यान देने की जोड़त है आज आपको सौधानी के अपरतनी है जीवन संगिनी को सेहत को लेकर के थोड़ा सा एलल्ट रहने की जोड़त है सचेत रहें उपाय क्या करना है आज हन कन्याराशी की तो जो कन्याराशी वाले जातक हैं उनके लिए समय बहुत ही स्वरेडिम चला है एक तो जदी आपने प्लानिंग कर रखा है कि हमको जमीन खरिदना है क्रिश्योग भूम करिदना है भूम विभून करिदना बनाना है तिया समय आपके लिए प्रॉपर्टी के श्रब बहुत चले ररीयल स्वर स्टेट में अगर आप यह उस्चितर में वैपार करते हैं तो आप के लिए समय बहतरी नहीं नय रोजजगार के उसर मिलेंगे नए वैपार कर कर सकते हैं उसके लिए प्रतिष्ठा मिलेगे और आज आपको किसी उच्च अधिकारी के द्वारा लाब हो सकता है सासन सत्ता सरकार से लाब हो सकता और थोड़ा साथ अब हम बात करते हैं तो जो तुला राशी की जातक है उनके लिए समय भाई बहनों से थोड़ा सा विवात किस्ति उत्पन हो सकते हैं परिवारी किस्ति थोड़ा दिक्कत आ सकती है चोटी चोटी बात को लेकर के आपस में लड़ना जगणना यह बहतर नहीं है तो बहतर है कि अपने को थोड़ा सा सेल्फ रिव्यू करें और अपनी संकटों से निकलें और क्या दिक्कते आ रहे हैं वो दिक्कतों का समधान कैसे होगा इस पर सोचने की जुरूरत है आज अपने जमीन जैदाद खरिच सकते हैं रियल स्टेट से आज आपको लाव मिल सकता है इसका प साधनों में ब्रिद्धी होगी माता का सुख मिलेगा आज आपको ध्यान रखना है कि माता के हेल्थ को लेकर के थोड़ा सा इलर्ट भी रहना है सौधानी के अवरत नहीं है इमोशन में आके कोई नेड़े नले उपाय क्या करना है आज आप क्या करें कि भगवान सिव की आ आराधना करें आपके लिए अच्छा रहेगा ओम नमाश्रीवाय मंत्र का जब करना आपके लिए बैतर होगा सुभंक है दो सुभ रंग है नीला लक्मीटर है साथ हरे क्रिश्ण अब हम बात करतें ब्रिश्चिक राशी की तो जो ब्रिश्चिक राशी के जातक है उनको ध्यान रखना है कि एक तो आप खुछ से पर कंट्रोल करें कटुक हासा ना बोले और कई बर क्या होता है कि अपने ब्यवहार के द्वारा अपनों के वीच में पराय जैसे महसूस कर करते हैं आज आप को रियल स्टेट से काफिला मिल अगरील स्टेट में पूजी निवेश करते हैं आपके लिए बहतर होगा भाई बहनों का सुख मिलेगा पिता से मारदर्शन एवंधनलाब होते हुए दिख रहा है नए रुजगार मिलने के औसर मिलने पदुनत के साथ साथ नवकरी भी मिल सकती स्तरका प्रवल योग बन रहा है छुटी-छुटी बातों से बचने की जुरुत है बेवज़ा भी बात ना करें तरान न पालें हेल्थ और वेल्थ पर बेसे ध्यान जैने की जुरुत है कर्च पर थोड़ा नियंत्रन करें आज आपको सौधानी क्या अब दूसरों की बात नहीं मानते तो थोड़ा सा जो आपसे बड़े हैं गुरुजान है उनकी बात माने सुने और उनके दिसान रिदेशन में कारे करते हैं तो आपके लिए बहतर होगा वो पाय क्या करना पीली हल्दी की गांट आपने पर्स में रखना आपके लिए श्र होते हैं छोटी-छोटी बात वो लेका इंढेत होते हैं और बहुत ही उदार निचर के होते हैं अपने नुक्षान करते हैं, तिनको वड़ा सा संतुलेत, आचरण और ब्याभार करने की जुरूरत है, खान पान पर नियंत्रण करने की जुरूत है, और अपने गुश्चे पर कंट्रोल करें, परिवार में सुभकार होने की संभावना बन रही है, कई महत्कुनकार एक साथ हो सकते जिसका लाव मिलते हुए दिखा रहा हुए धनलाब होने की संभाना है परिवार में सुबकारे हो सकता है दूरदेश की यात्रा का भी प्रभलयोग बंदा है और प्रयासरत कारियों में बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रहे पॉलिटिक्स से राजनीती से वियाज लाव मिलने की संभावना बंदे ये सौधानी के अबरतनी है गुश से पर नियंत्रा रखें उपाय क्या करना है बंदरों को केला खिला में आपके लिए अच्छा रहेगा सुभंक है आठ सुभरंगे के सरिया लक मीटर साथ हरे कृष्ण तो आई अब हम बात करते हैं गुरू के नुस्खे की तो गुरू के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे रोट चटे चटे उपाय बताते हैं जो आपके लिए काफी लाप्राद होता है ताज हम आपसे बात करेंगे गुरू के नुस्खे में कि कुंडली में आजकल बिकट समझ्या होगे मांगलिक दोस्का होना और विवाह का न होना विवाह में देर होना लड़के हैं लड़कि हो सकता है तो जद कुंडली में कई बर क्या होता है कि रहू के साथ मंगल मंगल के साथ स Löня 1 788-12 में कहीं भी बैठा रहता है तो उनकी कुंडली में मांगलिक दोस्त होता है 1508-12 चंद्र कोडी से यह लपन कोडली मांगलिक होता है तो जदी आप सादि देखने जाते हैं त सादी में बिलयम हो रहा है, यह कारणा यह दूसरा कारणी है कि सनिक मंगल के साथ होना यह राहु मंगल के एक साथ होना ये विवाह में देरी का कारण होता है तीसरी बाती होते है कि ऐसे लोगों को हमेशा दिक्कतें आते हैं दिवाह हो गया बैबाहिक जीवन में खटास आ गया कटुता आ गई कई बर क्या होता है कि इससे दिवोर्स तक पहुंच जाती है लगता है आपको क्या करना चाहिए कि संकट मोचन हनुवान जी की सरण में जाना चाहिए और हनुवान जी की हरादना करना चाहिए इसके लिए बहतर है कि जो लोग सोचते कि उनकी कुल्ली मांगलिक है तो उनको कम से कम सनिवार या मंगलवार के दिन प्रतेक मंगलवार कम से कम 11 बार हनवान चलिशा का पाठ करना चाहिए या सुंदर कांड का सामोहिक सब लोग बैठ के पार्ट करें तो बहतर होगा और लड़ू बना लें चन्य के बेशन का या रोट बना लें और बना करके हनवान जेकी अर्पित करें और श्वैम भी खाएं दूसरों को बिच्रित भी करें तो जो मकर राशी की चातक हैं आपको यह ध्यान रखना है कि आप कोई भी समयप से काम करना नहीं चाहते हैं हर चीज कल पर टालते हैं और अगर आपका कारे संपन नहीं होता आप इरिटेट हो जाता आपको गुस्सा आती है और निड़े शिग्र लेती जो आपके लिए हा पूर्देश की यात्रा होगी सुब कारे का भी योग बन रहा है जगह जमीन जैदात खरीच सकते हैं बहान खरीदने का भी योग बन रहा है रोग और शत्रू आपके परास्त होंगे नए तरह के कारे करने से नए वयपार से लाभ मिलेगा माता का सुप मिलेगा पिता का तो निर्वाह करने में सफल रहेंगे और परिवारी की सती मजबूत होगी आज आपको सौधानी के अपरतनी है खर्च पर नियंत्रन करना तदी खर्च करने से बच्चना है उपाय क्या करना है उपाय करना कि सर्शो के तेल का देपक जला में आपके लच्छा रहेगा सुभं क्यार्ट सुबरंगाहरा लकमीटराठ हरे क्रिश्णा अब हम बात करते हैं कुम्भराशी के जातक है आज आपको ध्यान रखना है कि आज आपको चारों तरफ से लाभ मिलने की सती चल रहे है वैपारनया कर सकते हैं कार अच्छा कर सकते हैं और जितनी भी आपके इंपॉर और शत्रों से घेरे हुए माशूस करेंगे दामपति जोने भी सुधार होगा माली हाला तच्छा होगे जीवन साथी से मदद मिलेगा और आज आपको मेंटल मौरल एमोशनल सपोर्ट मिलने की भी संभाना बन रही है पतनी की हेल्थ को लेकर के थोड़ी से आपको चिंता ह हो सकते अग्यात लोगों से अग्यात शूरोट से अग्यात लोग से धन मिलने की भी संभाना बने जिससे मनाव का प्रफुलित रहेगा प्राक्रम से लाव मिलेगा संतान सुक मिलने का प्रबल्योग बन रहा है और आयके अनेक शूरोथ बढ़ेंगे यह महत पूर्ण अब हम बात करते हैं अंतिम्राज्य मिंद्राश्यवली जातक है आज आपको अपने सेंटिमेंट भावनाओ पर ध्यान रखने की जुरत है आवेश में और आक्रोष में कोई कारें ना करें तो कार्यावकर बिगर सकता है विध्या और बाड़ी अपने इसकेल से धनलाव हो करने की संभाना देख रहे ही समय का थोड़ा सद्धुप्योग करने की जोरत समय आपके अनकूल है भागे आपके अनकूल है जितना आप हार्ड वर्क करेंगे जितना मेहनत करेंगे उतनी ही आज आपको लाव मिलते हुए दिख रहा है पर चूर मात्रावे दल्लाव का सेव मिल जाए या संत्रा मिले तो मंदिर में दान कर दें सुभांग है तीन सुभांग है गोल्डन लख मीटर साथ हरे क्रिश्चन आज मैंने आपको बताया कि जदि आपके कुंडली में मांगलिक दोस है मांगलिक दोस के नाते विबास साधी में दिक्कत आ रही है जिसको कैसे दूर करें हनवान जी की महाँ पाय करके जिससे आपके समझ समस्यों का समाध हो इसके बारे में मैंने बताया और अब वक्त हो जिस्द्रमा रहेगा मकर राज्ची में सुबस्वाइग 11 बज के तिरपन मिनट से लेके 12 बज के 45 अपरान काल तक रहेगा राहुकाले 10 बज की 40 अपरान काल तक रहेगा प्रशन देशा का रिशा सूले यात्रा करने से परहेश करें हरे कृष्ण